मनुष्य अपने अभाव से इतना दुखी नहीं है जितना दूसरे के परभाव से दुखी होता है जब मन दुखी होता है तब जिन्दगी बोज जैसी लगने लगती है हर बात बया करूँ ये जरूरी तो नहीं कुछ बात तुम भी तो महसूस करो मेरे दोस्त ठोकर इसलिए नहीं लगती कि इनसान गिर जाए ठोकर इसलिए लगती है ताकि इनसान संभल जाए जीवन में ठोकर खाना भी जरूरी होता है असली सीख किताबों से नहीं जीवन से ही मिलती है कभी कभी बहुत सताता है यह सवाल मुझे की हम मिले ही क्यों थे जब हमें मिलना ही नहीं था ना आवाज हुई ना तमाशा हुआ बड़ी खामोशी से तूट गया एक भरोसा जो तुछ पर था रोज थोड़ा थोड़ा फूलता जा रहा हूं तुम्हें समझ नहीं पा रहा हूं कि खुश हूं या दुखी आज इनसान के दुखी होने का एक प्रमुख कारण यह है कि वह जानता तो बहुत अधिक है पर समझता बहुत कम है कर्म बहुत ध्यान से कीजिए क्योंकि ना किसी की दुवा खाली जाती है और ना ही किसी की बद्दुआ जबरदस्ती मत मांगना साथ कभी जिन्दिगी में किसी का कोई खुशी से खुद चल कर आए उसकी खुशी ही कुछ और होती है लोग अक्सर मुझ से कहते हैं कि बदल गए हो तुम मैं मुस्कुरा कर कहता हूँ कि तूटे हुए फूलों का रंग अक्सर बदल जाये करता है जैसा मूड हो वैसा मंजर होता है मौसम तो इनसान के अंदर होता है मेरे दोस्त लोगों ने साथ नहीं दिया तो दुखी मत होना खुआप तुम्हारे हैं तो कोशिच भी तुमें ही करनी होगी तुम्हें अपनी गलती कैसे कहूँ तुम तो वो सबक हो जो मुझे प्यार में मिला है